नमस्कार दोस्तों, RajnintiKiBaaten किताबों की कहानी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त DharmenderKanwari. दोस्तों, आज बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। एक तो आप ये बताएं कि क्या आपने कभी रोहतक की जेली पार्टी का नाम सुना है? मेरे ख्याल से नहीं सुना होगा बहुत सारे साथियों ने। तो आज के वीडियो में हम इस जेली पार्टी की कहानी आपको बताएंगे। इसके साथ ही आज के वीडियो में हम उस माँ के बारे में बताएंगे जिसने कुछ महिलाओं के घर के बाहर आकर रो देने के बाद अपने बेटे को मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ देने के लिए कहा था। हुआ यह था दोस्तों, 11 मई 1946 को यूनियनिस्ट नेता सर खिजर हयात खां टिवाणा साहब ने Punjab के प्रीमियर यानी Punjab के मुख्यमंत्री का पद संभाला था। तीन पार्टियों का यह गठबंधन था, कांग्रेस, जमींदारा लीग और अकाली दल। तीन हिंदू तीन मुस्लिम मंत्री बनाए गए थे। कांग्रेस की तरफ से भीमसेन सच्चर राजस्व मंत्री थे, चौधरी लहरी सिंह इसमें पब्लिक वर्क के मंत्री बने, सरदार बलदेव सिंह को डेवलपमेंट का मंत्री बनाया गया। ये तीनों पार्टियों की मिलीजुली एक सरकार थी और इस सरकार में जितने भी बड़े नेता थे तब के, तब सारे इसमें शामिल छह टोटल मंत्री थे। यह मंत्रिमंडल बहुत समय तक सत्ता में नहीं रहा या ये सरकार चली नहीं। इसके कई सारे कारण थे जो उस समय की परिस्थितियों को हम समझेंगे तो पता चलेंगे। 16 अगस्त 1946 को जिन्ना साहब ने इस्लाम खतरे में है का नारा देकर उलेमाओं से जिहाद का फतवा पढ़वा दिया था। इसके बाद रावलपिंडी में मुसलमानों ने हिंदुओं के खिलाफ जिहाद छेड़ दिया था और वहां से रावलपिंडी में हिंदू मुसलमानों के दंगों की चर्चाएं, हिंदुओं पर अत्याचार की खबरें Haryana में पहुंचते हुए देर नहीं लगी। ऐसे में गढ़ मुक्तेश्वर के कार्तिक गंगा स्नान पर गए Haryana के लोगों को इस तरह की खबरें उनके सामने आई तो उन्होंने वहीं पर जो भी मुसलमान दिखाई दिया उस पर हमला बोल दिया। यह काम करने में Haryana और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आर्य समाजी जाटों की संख्या ज़्यादा बताई जाती है, ये काम उनका बताया जाता है। लेकिन इस घटना का जो आरोप है वो चौधरी चरण सिंह पर मंडा गया और पंडित नेहरू जी के भी किसी ने कान भर दिए कि ये काम चौधरी चरण सिंह ने कराया है। पंडित नेहरू अपने जीते जी हमेशा ये बात मानते आए कि गढ़ मुक्तेश्वर में मुसलमानों के खिलाफ दंगे भड़काने का काम चौधरी चरण सिंह ने किया था, जबकि हकीकत ये थी कि चौधरी चरण सिंह को इसकी बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी। उस समय Haryana के आर्य समाजियों और रोहतक जिले की एक जेली पार्टी काफ़ी चर्चा में रही थी। इस जेली पार्टी का नेतृत्व चौधरी हरिराम खिड़वाड़ी गांव के थे, वो कर रहे थे और अपने साथ हट्टे कट्टे युवा रखते थे जो जेली लिए रखते थे और मौका मिलते ही मुसलमानों पर वो धावा बोलते थे। डायरेक्ट एक्शन की वजह से मुस्लिम महिलाएं सर खिजर हयात खां टिवाणा साहब जो प्रीमियर थे उनके घर के बाहर पहुंच गई और वहां पर उन्होंने छापा डाला। आजकल के धरने जुलूसों में भी छापा महिलाएं कर्मचारी जो सरकारी हैं वो डालती हैं, लेकिन अब तो किसी के कान पर इसकी जूं नहीं रखती है। लेकिन उस समय छापे का बहुत दूर दूर तक असर होता था। मुस्लिम महिलाओं को अपने घर के बाहर छापा करते हुए देखकर सर खिजर हयात खां टिवाणा साहब की अम्मी जान ने ये देखा तो वो बहुत व्याकुल हो गई। वो सीधे अपने बेटे के पास पहुंची और उसकी ठोड़ी पर हाथ रखते हुए कहा कि बेटा खिजर, तेरे पास किस चीज़ की कमी है जो तू मुख्यमंत्री और सियासत के चक्कर में पड़ा हुआ है? छोड़ दे इस गद्दी को और खुश रहे। खिजर साहब ने अपनी भावुक माँ को देखा, लेकिन मन ही मन में इस बात को समझ लिया था कि अब ये मुख्यमंत्री की कुर्सी एक ना एक दिन छोड़नी पड़ेगी, या एक तरीके से उन्होंने इसका मन बना लिया था। इसके बावजूद उन्होंने माहौल को शांत करने की आखिरी कोशिश की। खिजर हयात खां टिवाना साहब ने भीमसेन सच्चर को बुलाकर कहा कि सच्चर साहब, मैं Punjab का प्रीमियर अवश्य हूँ, लेकिन अब हमारे पास ChaudharyChhotuRam और SirSikandarHayatKhan जैसी शख्सियत नहीं है जो इस नाजुक समय में सबको एकता के सूत्र में बांध सकें और Punjab के बंटवारे को रोक सकें। आपकी पार्टी की सबसे ज़्यादा सीटें हैं, असल प्रभाव भी कांग्रेस का ही है, कांग्रेस हर वर्ग के साथ जुड़ी हुई है। आप डायरेक्ट एक्शन के मुकाबले में अभियान चलाइए और आपके अभियान को पकड़कर मैं इन मुस्लिम लीग वालों को रगड़ दूंगा और हमारा Punjab बंटवारे से भी बच जाएगा और हमारा Punjab महापंजाब बना रहेगा। खिजर साहब बहुत दूर की सोच रहे थे, वो संयुक्त Punjab की चाह कर रहे थे, लेकिन भीमसेन सच्चर साहब में शायद इतनी ताकत नहीं थी, ना ही इतनी बड़ी उनके पास सोच थी। शायद मौलाना आज़ाद का विश्वास खोने का भय भी सच्चर साहब के दिमाग में उसमें मंडरा रहा हो। सच्चर साहब ने तुरंत वहीं पर हाथ खड़े कर दिए और खिजर हयात खां साहब ने मिलीजुली सरकार के सभी विधायकों की बैठक बुलाई और साफ कहा कि भाई अकेले मैं ये भार नहीं उठा सकता हूं, क्योंकि जिम्मेदारी कोई लेना नहीं चाहता है। अब तो मेरी अम्मी भी कह रही हैं कि इससे अच्छा तो मैं गद्दी ही छोड़ दूं। कांग्रेस के कुछ नेता तो मुस्लिम लीग के साथ मिलकर सरकार बनाने के भी चालें चल रहे हैं। ऐसे में मैं त्यागपत्र दे रहा हूं। 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को उन्होंने ये गद्दी छोड़ दी। खिजर साहब के त्यागपत्र देने के बाद अंग्रेज गवर्नर ने मुस्लिम लीग को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया। मुस्लिम लीग ने कोशिश भी की, जमींदारा लीग के हिंदू सदस्यों को मंत्री आदि बनाने का प्रलोभन दिया और अपने साथ मिलाने की कोशिश की। इसके लिए उन्होंने चौधरी सूरजमल से भी मुलाकात की। उन्होंने साफ कह दिया कि ChaudharyChhotuRam के आदर्शों के खिलाफ जाकर हम कोई काम नहीं करेंगे, मंत्री तो बहुत छोटी बात है। अंत में Punjab में राज्यपाल शासन लागू हो गया और इसके साथ देश आज़ाद हो गया, लेकिन एक महापंजाब नहीं रहा, उसके टुकड़े टुकड़े हो गए, लहूलुहान वो Punjab हो गया। शायद ChaudharyChhotuRam SirSikandarHayatKhan साहब जिंदा होते देश आज़ाद होने तक तो इस भारत का नक्शा ही कुछ और होता। कल के वीडियो में दोस्तों हम एक और राजनीतिक कहानी का जिक्र करेंगे जो पंडित श्री राम शर्मा जी और प्रोफेसर शेर सिंह जी के बीच तख्त को लेकर जुड़ी हुई है। बहुत रोचक किस्सा वो भी है। तो ये आज का जो हमारा किस्सा था ये एक ऐसी सरकार बनने का था जिनकी चुनाव से पहले कोई दिल नहीं मिलते थे, लेकिन बाद में मिलकर सरकार बना ली थी। ये गठबंधन वाली सरकार थी और भारत की राजनीति में हम मतदाताओं के साथ ऐसा ही होता आया है। हम चुनाव से पहले वोट देते हैं सरकार के खिलाफ और पता चलता है कि जिसको हमने वोट दिया उसने उसी सरकार के साथ मिलकर सरकार बना ली, तो एक किस्म से ये वोट द्रोह है, छल है। लेकिन भारत की राजनीति ने व्यवस्था कर रखी है पुराने समय से ही कि चुनाव से पहले लड़ाई, बाद में हम सब भाई भाई। आप भी इस पर comment कर सकते हैं दोस्तों। तीन बजे के वीडियो हमारी RajnintiKiBaaten हमेशा चलती रहेंगी, चाय की चुस्कियों के साथ इसका आनंद लें और कोई जानकारी हो तो शेयर कर दिया करें, पसंद आए वीडियो तो लाइक कर दिया करें। और कंधे पे जो थपकी मारते हैं ना, वो आपका जो लाइक और comment है मेरे कंधे पे थपकी की तरह होता है, हौसला मिलता है इससे आगे बढ़ने का। मदद करना चाहें तो मदद भी कर सकते हैं, चार पांच लोगों को वीडियो शेयर कर दिया करें, इससे जो लोग अच्छी चीज़ें देखना पसंद करते हैं उन तक हम पहुंच पाएंगे। नहीं तो यूट्यूब पर तो आपको पता है क्या क्या भरा हुआ है। अच्छी चीज़ें, अच्छे लोग, अच्छा कुनबा हम की तरह है, तो ये दोस्ती बनी रहेगी। तीन बजे RajnintiKiBaaten चलती रहेंगी, बने रहिए। कल फिर मिलेंगे तीन बजे। शुक्रिया, नमस्कार।